Hello student, Guruji Uttarakhandi YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है कि आपका जो D El Ed का एग्ज़ाम है ये आपका है 25 मई 2022 को होने जा रहा है। तो इसमें हम यहाँ पर अपने ऐप Vedashree Learning app में आप लोगों को तैयारी करवाते हैं और अभी संडे को यहाँ पर डेली आपका संडे को टेस्ट होता है, ठीक है। उसमें हम देखेंगे आज के जो कुछ हमारे 25 क्वेश्चन थे जीके के, हम पर्टिकुलरली यहाँ पे बात करेंगे, उनको आप सॉल्व कीजिए। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरा आंसर देने से पहले आप यहां पर आंसर जरूर दीजिएगा। पहला हमारा क्वेश्चन है कि किस खिलाड़ी की आत्मकथा का नाम प्लेइंग it my वे रखा गया है। तो जो प्लेइंग it my वे रखा गया है वो आपका किसका है, वो सचिन रमेश तेंदुलकर जो हैं, भारतीय क्रिकेट के एक बहुत बड़े नाम है, बहुत जीता जागता उदाहरण है सफलता का भारतीय क्रिकेट में। तो उनकी जो आपकी आत्मकथा है वो आपकी प्लेइंग it my वे है। हम सभी को पता है कि 2014 में इन्होंने आपका जो ये पुस्तक है, ये पुस्तक इनकी आ गई थी। और अगर हम बात करें 200 रन बनाने वाले ये आपके पहले आपके खिलाड़ी थे, ठीक है। इनने कब बनाए थे? इन्होंने आपका 24 फरवरी 2010 में क्या करे थे, 2010 में इनने 200 रन आपके बनाए थे एक दिवसीय क्रिकेट में। दूसरा क्वेश्चन है 2024 में ओलंपिक खेल कहाँ पर आयोजित होंगे। देखिए 2024 क्वेश्चन बहुत बन सकता है। तो 2024 में जो आपके ओलंपिक खेल होने वाले हैं ये आपके कहाँ पर होने वाले हैं, ये आपके पेरिस में होने वाले हैं। अगर हम ओलंपिक खेलों की बात करें तो सबसे पहला जो ओलंपिक है आपका अठारह सौ अट्ठानबे में आपका कहाँ पे हुआ था, एथेंस में हुआ था। कहाँ पर हुआ था, एथेंस में आपका हुआ था। और जो इसके आपके जनक माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं, पियरे द कुबर्तिन। कौन माने जाते हैं, पियरे द कुबर्तिन जो हैं वो ओलंपिक खेल के आपके क्या माने जाते हैं, आपके फादर माने जाते हैं। अब मैं यहाँ से आपसे एक क्वेश्चन और पूछता हूँ, जो 2020 का ओलंपिक था, ठीक है, जो 2021 में आपका हुआ था, लेकिन उसको कहा 2020 का ही जा रहा है, ठीक है, हुए 2021 में थे, उसमें भारत ने कितने पदक जीते थे ये आपको बताना है। तो आप कमेंट बॉक्स में इसमें बता सकते हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो मैग्सेसे पुरस्कार जो है ये आपका फिलीपींस जो है, फिलीपींस के राष्ट्रपति के नाम पर आपका है जो यह पुरस्कार दिया जाता है। और यह पुरस्कार जो सबसे पहले भारतीय को दिया था वो आपके कौन थे, आचार्य विनोबा भावे। इनको आचार्य की उपाधि भी आपका देते थे। ये आपका गांधीवादी विचारधारा के आपके थे, ठीक है। तो और ये हम इनकी बात करें तो इन्होंने कौन सा एक आंदोलन चलाया था, जो विनोबा भावे हैं, इन्होंने जो आंदोलन चलाया था वो आपका कौन सा चलाया था, वो आपका भूदान आंदोलन चलाया था। कौन सा चलाया था, भूदान आंदोलन। ये भी बहुत बार आपका जो है ये पूछा जाता है। तो विनोबा भावे जो हैं वो पहले भारतीय थे जिनको आपका रमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है, रमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे हम चलते हैं। क्लाइव को बंगाल का गवर्नर बनाया गया, रॉबर्ट क्लाइव, आप सभी ने पढ़ा होगा, ठीक है। क्लाइव के साथ साथ मैं आपको देखिए दो युद्ध के बारे में बता दूं। एक तो सत्रह सौ सत्तावन का जो युद्ध है, सत्रह सौ सत्तावन में आपका प्लासी का युद्ध, फिर सत्रह सौ चौंसठ का जो है वो आपका कौन सा युद्ध है, वो आपका बक्सर का युद्ध है। तो जो क्लाइव है, क्लाइव को बंगाल का जो गवर्नर है वो आपका दो बार बनाया गया, सत्रह सौ सत्तावन से लेके सत्रह सौ साठ तक और सत्रह सौ पैंसठ से लेके सत्रह सौ सड़सठ तक, सिक्सटीन हंड्रेड सिक्सटी सेवन तक, सेवनटीन हंड्रेड सिक्सटी सेवन तक। तो यहाँ पर अगर हम ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे आपका कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी आपका सत्रह सौ सत्तावन, जो आपका ये आपका जो है रॉबर्ट क्लाइव को आपका जो बंगाल का गवर्नर आपका सत्रह सौ सत्तावन में आपका बनाया गया। फिर अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक भारत में हिंदू धर्म में पहला समाज सुधार आंदोलन था। आधुनिक भारत में हिंदू धर्म में पहला जो सुधार आंदोलन था वो आपका कौन सा था? वो आपका ब्रह्म समाज से रिलेटेड था। किससे रिलेटेड था? ब्रह्म समाज से रिलेटेड था। कब? 1828 में। कहाँ पर? कलकत्ता में। कहाँ पर हुआ था? कलकत्ता में। कौन थे? जो राजा राम मोहन रॉय, राजा राम मोहन रॉय, आप लोगों ने इनका नाम बहुत बार सुना होगा, राजा राम मोहन रॉय, ठीक है। इनको आपका आधुनिक भारत का पिता भी बोला जाता है, राजा राम मोहन रॉय को, ठीक है। तो ये कौन से थे? ये आपके ब्रह्म समाज जो है इससे संबंधित थे। अगले प्रश्न पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो संगोली की संधि है 1816 में किस किस के बीच में हुई थी? देखिए उस समय जो अगर हम इधर की बात करें तो यहाँ पर गोरखा शासन हुआ करता था उत्तराखंड में, ये आपका नेपाल के लोग थे। नेपाल और जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसके बीच में आपका जो है मार्च के महीने में आपका कौन सी संधि हुई थी? मार्च के महीने में आपका गोरखा जो ये है संगोली की संधि आपकी हुई थी। तो option number A is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? कांग्रेस आप सभी को पता होगा, अठारह सौ पिचासी किसने बनाया था? ए ओ ह्यूम ने बनाया था। पहले इसके अध्यक्ष कौन थे? पहले इसके अध्यक्ष आपके डब्ल्यू सी बनर्जी थे, ठीक है। तो इसके जो आज़ादी के समय यानी उन्नीस सौ सैंतालीस के समय, उन्नीस सौ सैंतालीस में कौन थे? उन्नीस सौ सैंतालीस में आपके जो जे बी कृपलानी हैं, ठीक है, जे बी कृपलानी जो हैं वो आपका क्या है, जे बी कृपलानी आपके आज़ादी के समय 1947 में आपके कांग्रेस के क्या थे? कांग्रेस के आपके अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर एट, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी से प्राप्त नहीं हुए हैं? अच्छा जी, ठीक है, इसका आंसर जो है, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो शेर है उसके आपके जो सिंधु घाटी से आपके जो हैं इसके अवशेष सिंधु घाटी से प्राप्त नहीं हुए हैं। यहीं से एक क्वेश्चन आ सकता है कि मनुष्य ने सबसे पहले किसको आपको, किस जानवर को पालतू बनाया? तो मनुष्य ने सबसे पहले आपको जो बनाया था वो आपका किसको बनाया था? वो आपका डॉग को बनाया था, कुत्ते को बनाया था। ओके, अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, किसने जो है मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित किया? तो जो आगरा से दिल्ली लाने का काम है वो आपका किसने किया है? वो आपका शाहजहां ने किया है। किसने किया है? वो आपका शाहजहां ने किया है। और कब किया है? आपका 1638 में। कब किया? 1638 में। इसी के साथ उसने वहां पर कौन सी मस्जिद बनाई, आप इसको भी याद कर लीजिएगा, मोती मस्जिद। कौन सी मस्जिद? जो मोती मस्जिद आपकी है वो आपका इसने बनाया था शाहजहां ने, शाहजहानाबाद आपका वहाँ से स्टार्ट होता है। ओके, चलिए अगला प्रश्न है हल्दी घाटी का युद्ध, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। हल्दी घाटी का युद्ध जो होता है वो मेवाड़ और मुगल के बीच में होता है। यहाँ से कौन आपके लड़े? महाराणा प्रताप। कौन लड़े? यहाँ से आपके महाराणा प्रताप हैं। मुगलों में जो है अकबर की सेना आपकी लड़ी, ठीक है। ये आपका कब लड़ाई हुई थी? ये लड़ाई आपकी 1576 में हुई थी। कब हुई थी? 1576 में। अगर हम एग्जैक्ट डेट की बात करें तो 18 जून 1576 के समय जो है वो हल्दी घाटी का युद्ध आपका लड़ा गया। महाराणा प्रताप के जो घोड़े का नाम है, महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम आपका क्या है? महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम आपका चेतक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, अष्ट प्रधान मंत्री परिषद के शासक के शासनकाल में थी। तो जो अष्ट प्रधान मंत्री परिषद है वो आपके शिवाजी के शासनकाल में है। यहाँ पे इसका मंत्री परिषद में बहुत इनके जो मेन थे, ठीक है, वो पेशवा लोग आते हैं। पेशवा कहाँ पे थे? आपके प्रधानमंत्री के काल में, ठीक है। अकबर के टाइम पे आपके क्या हुआ करते थे? अकबर के टाइम पे आपके नवरत्न हुआ करते थे। कृष्णदेव के टाइम पे आपका क्या थे? कृष्णदेव के टाइम पे आपके अष्टकवि थे, ठीक है। ये आपको छोटी छोटी चीज़ें जो है वो आपको ध्यान देनी है। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किसके प्रशासन काल में स्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया? तो लॉर्ड कार्नवालिस। किसके? जो लॉर्ड कार्नवालिस है सत्रह सौ तिरानबे में बंगाल से शुरू होता है स्थायी बंदोबस्त, ठीक है, भूमि का लेखा जोखा बंदोबस्त जिसको हम बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए और उपराष्ट्रपति भी न हो तो निम्न में से कौन कार्यवाहक राष्ट्रपति होगा? तो जो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश है, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय के जो आपके मुख्य न्यायाधीश हैं वो आपके क्या होते हैं? वो आपके कार्यवाहक आपके राष्ट्रपति होंगे। वो यहाँ पे समझना है, ठीक है। ये देखिए कितनी बार पेपरों में आपका आया हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, विधानसभा में किसी दल के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर निम्नलिखित में से किसने प्रतिबंध लगाया है? तो ये किसने लगाया है? ये आपका जो है संशोधन है, बावनवा संशोधन, ठीक है। कौन सी अनुसूची में डाला हुआ है? दसवीं अनुसूची में डाला हुआ है। यही एकमात्र ऐसा संशोधन है जो आपका किससे लागू हुआ है? जो आपका सर्वसम्मति से लागू हुआ है, दल बदल जो कानून है, ठीक है। दसवीं अनुसूची में बावनवा का संशोधन है आपका और सर्वसम्मति से लागू होने वाला पहला अपना कानून है। कब लागू हुआ था? ये आपका उन्नीस सौ पिचासी में, 1985 में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अकबरनामा किसने लिखा? तो अकबरनामा जो है वो आपका अबुल फजल ने लिखा है। किसने लिखा है? अबुल फजल ने लिखा है। इसके वैसे तीन पार्ट हैं। अंतिम पार्ट का नाम इसका क्या है? अंतिम पार्ट का नाम आईने अकबरी। यहाँ पे अकबर के जीवन के बारे में आपका सब कुछ बताया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहाँ पे बनाई? टीपू सुल्तान ने जो अपनी राजधानी वो कहाँ बनाई? आपका श्रीरंगपट्टनम में बनाई। श्रीरंगपट्टनम में इसने किसकी स्थापना की? जैकोबिन क्लब की। किसकी की? जैकोबिन क्लब की स्थापना आपकी किसने की है? टीपू सुल्तान ने आपका की है। ओके, कौन सी आपके फ्रांस के साथ इसके आपके क्या थे? फ्रांस के साथ अच्छे आपके इसके संबंध थे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, निम्नलिखित घटनाएं किस काल में कालानुक्रम में आपका हुई है? ओके, चौरी चौरा हत्याकांड आपका सन 1922 में हुई है। ये आपकी कब हुई है? ये आपका 1919 में हुई है। रॉलेट सत्याग्रह 1919 में हुआ है। चंपारण 1917 में हुआ है। तो अब आप ऑप्शन देख लीजिएगा, आपके ऑप्शन किस हिसाब से आपके बन रहे हैं। तो इसके हिसाब से तो जो मेरी ये है, ये ऑप्शन नंबर सी चार तीन दो एक, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है, option number C is the right answer. ये आपका पहले नंबर पे आएगा, ये दूसरे, ये तीसरे, ये चौथे नंबर पे। इस बार चौरी चौरा कांड आप पढ़ लीजिएगा, क्योंकि 100 साल चौरी चौरा कांड को हो रहे हैं, ठीक है, हो चुके हैं, तो आपको वहां से उससे क्वेश्चन जरूर देखने को मिल सकता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है। भारतीय reserve bank RBI, reserve bank of India. भारतीय रिजर्व बैंक आपका क्या करता है? भारतीय रिजर्व बैंक जो करता है राज्य सहकारी बैंकों को वित्त प्रदान करता है। आरबीआई कब बना था? 1935 में। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? हेडक्वार्टर आपका मुंबई में है। इस समय इसका गवर्नर कौन है ये आपको बताना है। जो आरबीआई है, आरबीआई का जो गवर्नर है, आरबीआई के इस समय कौन गवर्नर है वो आप बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 19, काला बाजार, ब्लैक मार्केट। काला बाजार वह स्थिति है, काला बाजार में क्या होता है, जब आप जो प्रोडक्ट है, जो माल है, उसको तब बेचें जब उसकी कीमतों में क्या हो गई हो, जब उसकी कीमतों में आपकी वृद्धि हो गई। माल को तभी उपलब्ध कराया जाता है जब कीमतों में क्या हो चुकी हो, कीमतों में आपकी वृद्धि हो चुकी हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मानव विकास सूचकांक किसने आपका दिया था? तो मानव विकास सूचकांक जो है महबूब उल हक ने दिया था। किसने दिया था? महबूब उल हक ने। कब दिया था? 1990 के आसपास दिया था। कौन जारी करता है? यूएनडीपी जारी करता है। ये महबूब कहाँ के थे? ये आपके पाकिस्तान के थे। भारत की 2021 में कितनी रैंकिंग है? भारत में 2021 में 131 रैंकिंग है। कुल कितने देश थे? 189 देश थे। 131 वहाँ नंबर आपका था। इस तरीके से आपके कुछ ही क्वेश्चन जरूर बन के आते हैं। क्वेश्चन नंबर 21, नीति आयोग का मुख्यालय कहाँ है? नीति आयोग हम सभी को पता है कि जो योजना आयोग है उस योजना आयोग को रिप्लेस किसने किया? उस योजना आयोग को रिप्लेस किया आपका नीति आयोग ने। ठीक है जी, कब किया? 2015 में किया। कब किया? 2015 में। इसका जो हेड ऑफिस है, इसका हेड ऑफिस आपका कहाँ पे है? इसका हेड ऑफिस आपका नई दिल्ली में है। ठीक है, इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं? इसके अध्यक्ष आपके प्रधानमंत्री होते हैं। कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। इसके उपाध्यक्ष कौन है ये आपको बताना है। इस समय जो आपके हैं अरविंद पनगड़िया सबसे पहले आपके थे। इस समय वर्तमान में आपके उपाध्यक्ष कौन है? सीईओ इसके कौन है? ठीक है, सीईओ आपके कौन है ये भी आपको बताना है। ये क्वेश्चन आपके बन के आ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 आपको मिलाना है।
ओके ठीक है, आप मिलाइएगा। ठीक है, नाथुला दर्रा आपका कहाँ पे है? नाथुला दर्रा आपका यहाँ पे है। ठीक है, बोमडिला कहाँ है? ये आपका यहाँ पे है। तो देखिए दो से ही आपका बन के आ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर क्या है? ऑप्शन नंबर सी, तीन एक दो चार। ठीक है, तीन एक दो चार, option number C is the right answer. Bharat जो अगर हम यहीं पे उत्तराखंड की बात करें, उत्तराखंड में जो है किस नाम से है? नीलिमा, नीति दर्रा, लिपुलेख दर्रा, माणा दर्रा। चलिए question number twenty three, Kanha national park, Kanha national park किसके लिए फेमस है? शेर के लिए फेमस है। कहाँ पर है ये? मध्य प्रदेश में है। कहाँ पे है Kanha national park? Kanha national park आपका मध्य प्रदेश में है। कब? 1955 से है। कब से है? 1955 से। और जो आपका जिम कॉर्बेट है ये आपका कहाँ पे है? जिम कॉर्बेट आपका है उत्तराखंड में। कहाँ पे है? हमारे उत्तराखंड में। क्वेश्चन नंबर 24, स्वेज नहर किसको जोड़ती है? तो स्वेज नहर जो है वो आपका भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। किसको? भूमध्य सागर को आपका लाल सागर से जोड़ती है स्वेज नहर। पनामा नहर, पनामा नहर के बारे में आपको बताना है किस किस को जोड़ती है। पनामा नहर जो है अटलांटिक को और प्रशांत महासागर को। किसको जोड़ती है? अटलांटिक को और पैसिफिक ओशियन को, प्रशांत महासागर को। आज का जो हमारा अंतिम प्रश्न है वो है, भारत में पहली बोलती फिल्म थी। भारत में पहली बोलती फिल्म आपकी कौन सी थी? आलम आरा थी। कौन सी थी? आलम आरा। सबसे पहली कौन सी थी? सबसे पहली आपकी हरीश चंद्र थी। ये कौन सी थी? ये आपकी मूक थी। कैसी थी? आपकी ब्लैक वाइट थी। किसने शुरू किया था? किसने बनाई थी? दादा साहब फाल्के। ठीक है, किसने? दादा साहब फाल्के ने। बट बोलती फिल्म कौन सी है? बोलती फिल्म आपकी ये है, आलम आरा है। ठीक है, चलिएगा स्टूडेंट, देखिए आज हमने यहाँ पे 25 क्वेश्चन किए, हो सकता है इसमें से कुछ एक क्वेश्चंस आपके आ जाए, तो आप क्वेश्चंस को एमसीक्यू को ट्राई करते रहिए। हम मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय उत्तराखंड।